हेलो दोस्तो नमस्कार दोस्तो आपकी यूटूब चैनल जोब इंडिया में सोगत करता हूं प्यारे दोस्तो अभी आपने हमारी यूटूब चैनल जोब इंडिया को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से चैनलन को सब्सक्राइब कर दो UPNHM भरती 2024 दोस्तो UPNHM की तरफ से कारियाले मुक्च किसा अधिकारी जनपत लखनव से 45 पदोब पर वेकेंसी आ चुकी है वेरियस पोजीशन पर यह भरती निकाले गई है इसका इंटर्व्यू होगा जो कि दोस्तो वाकिरें इंटर्व्यू होगा और इंटर्व्यू जो है आप लोगों का 2 March 2024 को होने वाला है तो दोस्तो आज इस वेडियो में बात करेंगे इस भरती के बारे में जिसमें सबसे पहले जानकाई देंगे प्रोग्राम के बारे में इसके बाद कौन सी पोजीशन है टोटल कितनी विकेंसी है क्रेटगरी वाज विकेंसी के बारे में जानकाई देंगे फिर सैली के बारे में जानकाई देंगे एक्सपेरियंस के बारे में जानकाई देंगे कहां पर इंटर्वीव होगा इसकी जानकारी देने वाले हैं तो जी हां दोस्तो यूपी एनेचेम कारियाले मुख के चिकित्सा अधिकारी जनपद लखनव से वेरियस पोजीशन पर टोटल 45 पदोपर भरती आ चुका है वाकिन इंटर्वीव के बेस पर आपका सेलेक्शन होगा तो चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले नोटिफिकेशन पर देखे दोस्तो यह जो नोटिफिकेशन है अलग अलग न्यूज पेपर में पब्लिस कर दिया गया है आज ही की डेट में यानि की आज है 25 फरवरी और आज ही के न्यूज पेपर में यह नोटिफिकेशन पब्लिस की गई है तो चलिए दोस्तो नोटिफिकेशन की मैं प्रूफ दिखा दूँ इसके बाद बात करेंगे इस भरती के बारे में तो दोस्तो आप लोग यहाँ पे देख पारी होंगे सबसे पहले आप लोग देखिए हिंदुस्तान इपेपर और यहाँ पे आप लोग देखिए हिंदुस्तान अपना राज काज लखनव रवीवार 25 फरवरी दो हजार 24 पेज नमबर टू पर जैसे आप लोग आओगे त नीचे कारियाले मुक्चिकिसा अधिकारी जनपद लखनव दिनांग के 24 फरवरी 2024 और यह आप लोगों का स्वाट नोटिफिकेशन पब्लिस किया गया है चलिए दोस्तो मैंने कटिंग यहाँ पे ले रखी है आपके सामने पूरी कटिंग ओपन हो चुकी है डिटेल्स में हम लोग जानकारी देंगे कारियाले मुक्चिकिसा अधिकारी जनपद लखनव पतरांग संख्या 2922 दिनांग 24 फरवरी 2024 मिसन निदेशक राश्टरी सौस्त मिसन उतर परदेश लखनव के पतर संख्या 19 ओबलिक 4150 दिनांग 18 अगस 2023 के अनुपालण में जनपद में राश् चिकिसकों यां भी BS की नियुकती वाकिन इंटर्वू की माध्यम से की जानी है जिसका डिटेल्स निम्नुवत है यहां पर नंबर वन सेरेल लंबर दिया गया है फिर आपका प्रोग्राम दिया गया है फिर आपका पोस्ट है फिर वेकेंसी है सैली के बारे में जानकारी है इसमें अगर आपने MBBS का रखा है और आपके पास है बलड बैंक में एक साल का experience है और basic computer में knowledge है तो आप लोग farm भर सकते हो आपको 60,000 रुपे salary मिलने वाली है DHS में दोस्तों देखोगे तो प्रोग्राम है आपका DHS इसमें post है EMO तो DHS में EMO की vacancy है और EMO में दोस्तों 50,000 रुपे salary मिलेगी इसमें emergency ward में अगर आपके पास एक साल का experience है 100 bidder hospital में and basic knowledge है computer में तो आप लोग farm भर पाएंगे नमबर 3DHS HDU में दोस्तों EMO HDU की vacancy है इसमें भी 60,000 रुपे salary मिलेगी आपको HDU में दोस्तों एक साल का experience है and basic knowledge है computer में तो आप लोग farm को apply कर पाओगे MH maternal health में दोस्तों lady medical officer की vacancy 60,000 रुपे salary मिलेगी इसमें बिल्कुल freezer farm को भर सकती है अगर आपने MBBS का रखा है और बिल्कुल freezer हो तो farm भर पाएंगे बाकी आपके पास basic knowledge होना चाहिए computer line में and NRC में medical officer की vacancy है इसमें भी आपको 60,000 रुपे salary मिलेगी MBBS बिल्कुल freezer farm को भर पाएंगे आगे देखिए ENTEP, ENTEP में दोस्तों EMOMC की vacancy है 60,000 रुपे salary मिलेगी tuberculosis में अगर एक साल का experience है और computer में knowledge है तो आप लोग farm जो है भर पाएंगे NUA-HEM में दोस्तों medical officer full time की vacancy है इसमें 55,000 salary मिलेगी and 20,000 PBI bonus दिया जाएगा इसमें भी MBBS बिल्कुल freezer farm को भर सकती है PICU में medical officer की vacancy है इसमें 63,000 salary मिलेगी one year experience and basic knowledge होना चाहिए computer में तो आप लोग farm भर पाएंगे DEIC में medical officer की vacancy 60,000 रुपे salary मिलेगी और इसमें भी बिल्कुल freezer farm को भर पाएंगे telemedicine में medical officer की vacancy 60,000 रुपे salary मिलेगी computer में जो है आपके पास knowledge अच्छी होनी चाहिए आप लोग farm भर सकती हो बिल्कुल freezer and 11 नंबर देखिए UHWC इसमें medical officer UHWC की vacancy है इसमें भी 55,000 रुपे salary मिलेगी और 20,000 रुपे आपको PBI bonus दिया जाएगा basic knowledge होना चाहिए computer में तो आप लोग farm को भलाई कर पाओगे तो देखिए UPNHM कारियाले मुक्च की सा अधिकारी जनपद लखनव से भरती यहाँ पे निकाली गई है 45 पदों पर यह vacancy यहाँ पे निकाली गई है जिसमें से दोस्तों यूर कड़गरी के लिए 6 vacancy, OBC के लिए 9 vacancy, YAC के लिए 17 vacancy, YAC के लिए 2 vacancy and EWS के लिए 11 vacancy रखे गई है उप्रोक्त समस्त पदों पर वाकिन इंटर्वू दिनांक 2 मार्च 2024 को प्राते 8 बजे से सामको 8 बजे तक सभागार दितिये तल कारियाले मुक्च की सा अधिकारी लखनव में संपन कराई जाएगा अप्राहन 2 बजे के उपरांत पंजी करन नहीं किया जाएगा इचुक एभरती वाकिन इंटर्वू की समय नविंतम बायो डाटा समस्त वांचित मूल अभिलेग रज्जी स्टेशन दो नविंतम कलर फोटोगराफ तथा अन सभी सैच्चिडिक यों अनुभोव से संबन्धित परमाड़ पत्रों की सो परमाड़ प्रतियों के एक सट के साथ साचात कार में परतिभाग कर सकते हैं बगी मैंने आपको बदा दिया है कहां पर इंटर्वीव होगा तो इंटर्वीव आप लोगों का वाकिन इंटर्वीव होगा दो मार्च दो हजार चौबिस को पराते आठ बजे से सामको आठ बजे तक सभागार दितिये तल कारियाला मोकची किस्था अधिकारी लकनव में आ आपका इंटर्विव होगा आप राहन दो बजह के उप्रांत पंजी करर नहीं किया जाएगा सारे डाकूइमेंट्स आपको लेके जाना है दो म आर्च को पंजी कर राक़े आप लोग इंटर्वु में सामिल हो सकते हैं और आप लोग इंटर्वू दे कर जोइनिंग ले सकते हैं बाकी आयू जो है आपकी दिनांग 1 मार्च 2024 को मैक्सिमम पैंसर वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए बाकी मुक्च किस्वा अधिकारी जन्पत लखनव से यह भरती निकाले गई है 45 पदोग पर यह भरती निकाले गई है यहाँ पे सब कुछ चानकारी मेंसन है कुछ ऐसे प्रोग्राम है जहाँ पे एक्स्पिरियंस कंपल सरी है लेकिन कुछ ऐसे प्रोग्राम है जैसे EMH, NRC इसमें बिल्कुल फ्रेसर फार्म भर सकते हैं NUHM में भी दोस्तों बिल्कुल फ्रेसर यहाँ पे फार्म भर सकते हैं DIC, Telemedicine, UHWC में दोस्तों बिल्कुल फ्रेसर, MBBS यहाँ पे फार्म को अपलाई कर पाएंगे धन्यवाद